इंडियन कंसि़ट्यूशन ने हमें decesizeding से कहीं भी आने जाने की एजाजत दी है और article 21 में में भी हमें कहीं भी इंडिया में यह कहीं आने जाने की एजाज़त लिए ऐसे में लड़का लड़की कोई होटल में जाते हैं तो ऐसा कोई कानून नहीं है जिसे रोक सके होटल चेकिन करड़े टाइम में कौन-कौन से चीजों का ध्यान रखेंगे इस बात को थोड़ा डिटेल में समझाइए सब्सक्राइब करता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब में ही किये हैं तो यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस होटल में चेकिन करड़े टाम में आपको चार चीजों का ध्यान रखना चाहिए जिससे आप कानुवी तोर पे सेफ रहें फास्ट है एज अगर लड़का लड़की कोई होटल में चेकिन करना चाहते हैं जो कहीं जाना चाहते हैं तो उसका एज 18 साल से ज्यादा होना चाहि हीस अगर लड़की एज 18 साल से कम है तो उसके गार्जीयन आप पे गिडिनाफिंग या रैप कर सकता है तो उसेNe में आप बस सकते हैं लेकिन अगर आप फैमिले के साथ होटल में चेकिन करते हैं तो आपके एच का कोई मैंने नहीं रखता आप कोई भी एच का आप फैमिले के साथ होटल में चेकिन कर सकते हैं दूसरा है आईडी अगर होटल में चेकिन करना जाते हैं तो आपके पास एक आ में देनी होती है और तीसरा है ID Card दोनों की IDs卡 होनी चाहिए और उस में 18 साल से जादी किए होनी होनी चाहिए और उस पेसे रियरेंगे करन करके आपको होतल में देना होता है अगर दोनों में से किसी एक के पास भी आईडी नहीं है तो उसका चेक-इंड कर दिया जाएगा लेकिन अगर दो तीन लर्के होटल में चेक-इंड कर रहे हैं तो किसी एक का भी आईडी है उस पर आईडी पर अपना सान करके होटल में दे देगा तो उससे काम चल जाएगा लेकिन अगर आप होटल में चेकिन कर सकते हैं अगर कोई लड़का या लड़की कोई इंडियान नहीं है तो उसका चेकिंग है डिनेर कार दिया जागा और उसको होटल में रूम नहीं मिलेगा इसलिए लड़का और लड़की दोनों इंडियान होना चाहिए अगर आप यह चारों चीज जो है फोलो करते हैं तो आप कानूनी तरफे बहुत ही शेफ और रहेंगे इसे में अगर लड़का लड़की जो अनमरीड है अगर वो होटल में चेकिन कर रहे हैं तो यह कानूनी तरफे भले ही भैलिड है लेकिन समाजी तरफे यह भैलिड नहीं है अगर आप समाज में अगर इस करते टाइम में आपको किनकीन चीजों का ध्यान रखना चाहिए सुवाई होक कि वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक के जिए अपने फ्रेंड को सासरे कीजिए अगर आपकी अडेली में कोई क्वेस्चन हो तो नीचे कमेंट वक्स में जाके कमेंट करके पूछ सकते हैं